पुरुष हो या महिला, आज की तारीख में हर कोई सरकारी नौकरी प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं, क्योंकि हर कोई अच्छा पैसा कमाना चाहता है। आज हम इस वीडियो में ऐसी ही सरकारी नौकरी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के बारे में जानेंगे, जैसे आंगनवाड़ी सुपरवाइजर कैसे बनते हैं, सुपरवाइजर पोस्ट के लिए क्या योग्यताएँ चाहिए और सुपरवाइजर को सैलरी कितनी मिलती है। आज सुपरवाइजर से संबंधित सारी जानकारी जानेंगे। इन सभी प्रश्नों को जानने के लिए इस वीडियो में बने रहो। सबसे पहले जानेंगे कि आंगनवाड़ी सुपरवाइजर क्या काम करते हैं। हमारे देश में आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की पोस्टिंग महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा की जाती है। पोस्टिंग प्राप्त करने के बाद आंगनवाड़ी सुपरवाइजर का काम चालू, जैसे सेंटर की देखभाल करना, आंगनवाड़ी केंद्र की जाँच करना, आंगनवाड़ी सेंटर को समय पर पोषाहार उपलब्ध करवाना, प्रेग्नेंट औरत और उनके बच्चों को समय पर टीकाकरण करवाना जैसे काम करता है। और आंगनवाड़ी सेंटर के अंतर्गत काम करने वाले सभी कर्मचारी सुपरवाइजर के निर्देश के अनुसार काम करते हैं। मुख्य तौर पर देखा जाए तो सुपरवाइजर आंगनवाड़ी की देखरेख करता है और अगर आंगनवाड़ी सेंटर की कोई शिकायत आती है तो उसका उचित समाधान भी वही करता है। और आपको बता दें कि अधिकतर आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की पोस्ट भारत के ग्रामीण इलाकों में होती है, क्योंकि भारत के ग्रामीण इलाकों में ही अधिकतर आंगनवाड़ी सेंटर होते हैं। सुपरवाइजर बनने के लिए क्या योग्यता चाहिए? हमें सुपरवाइजर की पोस्ट प्राप्त करने के लिए इंडिया के किसी भी सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट से बारहवीं कक्षा को पास करना होगा, यानी बारहवीं पास भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। और जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है वह भी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर आयु सीमा की बात करें तो सुपरवाइजर की पोस्ट प्राप्त करने के लिए अलग अलग वर्गों के लिए अलग अलग आयु सीमा तय की गई है। जैसे सामान्य वर्ग की उम्र 21 साल से लेकर 30 साल के बीच में होनी चाहिए। ओबीसी समुदाय वालों की उम्र 21 साल से लेकर 33 साल के बीच में होनी चाहिए। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वालों की उम्र 21 साल से लेकर 35 साल के बीच में होनी चाहिए। इस पोस्ट के लिए कैसे आवेदन करें? आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की भर्ती के लिए भारत की महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा समय समय पर रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। ऐसे में आपको तब तक इंतजार करना होगा जब तक आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की भर्ती नहीं निकलती है। जैसे ही आंगनवाड़ी सुपरवाइजर की भर्ती निकलती है, वैसे ही आपको उसमें अपने आवश्यक डॉक्यूमेंट के साथ ऑनलाइन फॉर्म भरना है। इसमें सिलेक्शन प्रक्रिया की बात करें तो आंगनवाड़ी सुपरवाइजर बनने के लिए आपको सबसे पहले लिखित एग्जाम देनी होगी है, जिसमें आपसे जनरल नॉलेज और करंट अफेयर तथा महिला एवं बच्चों के स्वास्थ्य से संबंधित सवाल पूछे जाते हैं। आंगनवाड़ी सुपरवाइजर बनने के लिए आपको इस एग्जाम को पास करना पड़ेगा। जब आप लिखित एग्जाम को पास कर लेते हो, उसके बाद आपको इंटरव्यू में शामिल होना पड़ता है। हालाँकि कुछ राज्यों में इंटरव्यू नहीं होता है, लेकिन कभी हो तो आपको इंटरव्यू के राउंड को क्लियर करना पड़ेगा। उसके बाद आपको थोड़े दिनों तक ट्रेनिंग प्रदान की जाती है और ट्रेनिंग पूरी कर लेने के बाद आपको आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के पद के लिए नियुक्त कर दिया जाता है।
सुपरवाइजर पोस्ट से मिलने वाले लाभ। जो व्यक्ति आंगनवाड़ी सुपरवाइजर बन जाता है, उसे शुरुआत में ही बहुत अच्छी सैलरी मिलने लगती है। इसके अलावा सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि व्यक्ति को अपने घर के आसपास में ही किसी आंगनवाड़ी सेंटर में सुपरवाइजरी करने का काम मिलता है। सुपरवाइजर बनने के बाद आपको गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम करने का मौका मिलता है, जिसके कारण आपको गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाने वाली कई योजनाओं के बारे में इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। अगर कोई आंगनवाड़ी वर्कर अच्छे से काम करता है तो उसे आगे चलकर सुपरवाइजर की पोस्ट भी प्राप्त हो जाती है, जिसके कारण उसकी सैलरी भी बढ़ जाती है। सुपरवाइजर की सैलरी की बात करें तो सुपरवाइजर को काफी अच्छी सैलरी मिलती है। शुरुआत में सुपरवाइजर को हर महीने तकरीबन पंद्रह हजार रुपए से लेकर सत्रह हजार रुपए तक की सैलरी मिलती है और समय के साथ धीरे धीरे सैलरी में भी बढ़ोतरी होती रहती है। अगर आप इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।